बहुत बहुत स्वागत है। इक्यावन हज़ार एक सौ बारह शिक्षक भर्ती आने वाली है 2021 में। ऐसा बताया जा रहा है, संभावना है कि इससे ज़्यादा भी पद आ सकते हैं। UPTET 2021 की परीक्षा होगी फरवरी में, ऐसी संभावना जताई जा रही है, जो कि परीक्षा होनी है। उसके बाद तीन चार महीने के गैप के बाद सुपर टेट यानी कि एस टी ई टी हो जाएगा और उसके बाद आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको नियुक्ति मिल जाएगी, आप एक शिक्षक बन जाएंगे। दोस्तों, यूपी टेट के लिए हम बात कर रहे हैं, वीडियो बनाए जा रहे हैं। कुछ गैप के बाद कुछ समस्याओं के कारण वीडियो नहीं बन पाया था, लेकिन ये वीडियो है जो यूपी टेट की जो परीक्षाएं हुई हैं उनमें संविधान से पूछे गए। संविधान एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है जो आपके सुपर टेट और यूपी टेट और चाहे सी टेट हो, उसके सभी आप कहें जो परीक्षाएं होती हैं, एस टेट हो या फिर आर ई ई टी हो, सब में संविधान एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट होता है जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन यूपी टेट में देखा गया है कि लगातार चार चार या पाँच पाँच क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ये वीडियो रहेगा जो अभी तक यूपी टेट में क्वेश्चन पूछे गए हैं संविधान से और कितने महत्वपूर्ण हैं, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। संविधान के लगभग आर्टिकल आपको इस वीडियो में इस चैनल के माध्यम से आपको बताए जाएंगे और कौन-कौन सी चीज़ें आपको पढ़नी है संविधान में, सारी चीज़ें बताई जाएंगी। दोस्तों, शुरू कर रहे हैं। शुरू करने से पहले आपको याद दिलाना चाहते हैं कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। दोस्तों, संविधान से अभी तक जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो ज़्यादा समय से नहीं पूछे जा रहे हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन पर्यावरण अध्ययन यानी ईवीएस में ही पूछे जाते हैं और एक दो क्वेश्चन बाल विकास से भी पूछे गए हैं। बाल विकास के जो आपका सब्जेक्ट है उससे भी पूछे गए हैं, उसके अंतर्गत भी पूछे गए हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। जो ये क्वेश्चन है पहला, ये आपका पूछा गया है 2020 में, जो 8 जनवरी को पेपर हुआ था। ये बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र में क्वेश्चन पूछा गया था कि संविधान के किस संशोधन से शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गया है। इसमें ऑप्शन दिए हुए थे, जो ऑप्शन थे 25वें संविधान संशोधन में पहला ऑप्शन था, फिर छियासवें संविधान संशोधन में दूसरा ऑप्शन था, फिर 22वें संविधान संशोधन में तीसरा ऑप्शन था और चौथा ऑप्शन था बावने संविधान संशोधन। दोस्तों, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि बावने संविधान संशोधन में क्या था, एक कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हैं। दोस्तों, जो संविधान संशोधन था जिसमें शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गया, वह था छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम जो 2022 में, सॉरी 2002 में किया गया था। इसमें क्या हुआ था कि संविधान में अनुच्छेद 21 ए, 45 और इक्यावन ए जोड़ा गया था। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं कि एक क्वेश्चन और पूछा गया था जो ईवीएस में इसी साल पूछा गया था। ये क्वेश्चन था समता के अधिकार का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन था। समता का जो अधिकार का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो विधि के समान समता का अधिकार का उल्लेख अनुच्छेद 14 से 18 में किया गया है। फिर अगला क्वेश्चन था, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कहाँ है? ठीक है, महिलाओं, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कहाँ है? तो पंचायती राज व्यवस्था में महिलाओं की एक तिहाई आरक्षण की व्यवस्था की गई है। पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत तो स्वतंत्र भारत में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। सर्वप्रथम यह व्यवस्था राजस्थान के नागौर जिले में लागू की गई। संविधान के भाग 9 और अनुच्छेद 243 के का से ड़ा तक इसका उल्लेख है पंचायती राज व्यवस्था का। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति के लिए कम से कम किसी राज्य के, सॉरी, किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति के लिए कम से कम आयु कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों, किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति के लिए कम से कम 35 वर्ष आयु होनी चाहिए। ठीक है, 35 वर्ष, ठीक है, जो कि 5 वर्ष के द्वारा 5 वर्ष तक उसकी नियुक्ति होती है, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन था, अनुच्छेद 356 का प्रथम प्रयोग कब और कहाँ हुआ? देखिए, ये क्वेश्चन का भी विवादित भी रहा। दोस्तों, आपको बता दें कि सर्वप्रथम अगर कहें तो राष्ट्रपति शासन 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को पेप्सू राज्य यानी कि पंजाब, जिसे वर्तमान में हम लोग कहते हैं, वहां लगा। लेकिन पहली बार किसी निर्वाचित सरकार के खिलाफ राष्ट्रपति शासन 31 जुलाई उन्नीस सौ उनसठ में लगा, वह केरल में लगा था। तो दोस्तों, पंजाब ऑप्शन में नहीं था, तो केरल में सभी लोगों ने लगाया, वही उसका सही उत्तर हुआ। एक क्वेश्चन और था, सम्मिलित करना था, ठीक है, जो मैंने अभी नहीं लिखा हुआ है, ये इसी वर्ष पूछा गया था। अब देखिए कि संविधान के कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं एक ही वर्ष में, इसीलिए संविधान एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट बन जाता है यूपी टेट के लिए, सुपर टेट के लिए भी। तो दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको संविधान की हर चीज़ें बताई जाएंगी जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो। ठीक है, तो एक क्वेश्चन था जिसमें यह बताना, सम्मिलित करना था कि कौन सम्मिलित था, जिसे सूची वन सूची दो दिया था। इसमें सम्मिलित करना था कि जो मुखिया होता है, जैसे भारतीय संघ का मुखिया प्रधानमंत्री, ठीक है, जिसकी अनुच्छेद 75 के द्वारा, संविधान के अनुच्छेद 75 के द्वारा राष्ट्रपति इसकी नियुक्ति करेगा, ठीक है, और केंद्रीय मंत्रिपरिषद का प्रधान होता है। और एक उसके बाद सम्मिलित करना था राज्य, राज्य का राज्यपाल, राज्य कार्यपालिका का प्रमुख होता है। राज्यपाल की नियुक्ति अनुच्छेद एक सौ छप्पन के एक के तहत राष्ट्रपति करता है। फिर नगर निगम, नगर निगम का जो, जो हेड होता है मेयर होता है। यह नगर निगम का प्रधान और प्रथम नगर निगम की स्थापना अगर कहें तो मद्रास में सोलह सौ सत्तासी में की गई थी। ग्राम पंचायत का, जिसे हम लोग प्रधान या फिर सरपंच कहते हैं, वो मुखिया होता है, कार्यभार देखता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक और लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो दोस्तों, इसका उत्तर है राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है, जिसका अध्यक्ष लोकसभा स्पीकर होता है, लोकसभा अध्यक्ष होता है, जिसकी अध्यक्षता करता है। ठीक है, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान है? जैसे कि मैंने बताया कि भाग नौ, अगर भाग नौ दिया है तो नौ नौ के ए में, जिसका संविधान अनुच्छेद है दो सौ तैंतालीस से का से अड़ा तक। ठीक है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध है शहरी स्थानीय स्वशासन से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत संविधान में विधि का शासन विचार कहाँ से लिया गया है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारतीय संविधान में विधि का शासन विचार इंग्लैंड से लिया गया है। भारत में चुनाव हेतु, जो लोकसभा चुनाव हेतु होता है, उसकी अधिसूचना कौन जारी करता है? तो दोस्तों, लोकसभा का चुनाव कराने के लिए भारतीय निर्वाचन आयोग अधिसूचना जारी करता है कि लोकसभा में इलेक्शन होना है। ठीक है, लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को क्या कहते हैं? यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को प्रश्नकाल कहा जाता है। अगला ये जो क्वेश्चन था, ये संविधान के क्वेश्चन लगातार आपके यूपी टेट, सुपर टेट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ज़्यादा कठिन क्वेश्चन नहीं होते हैं, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होते हैं और कुछ चीज़ें होती हैं जो आप एक बेसिक चीज़ें होती हैं, अगर आपको याद होंगे तो आपके चार पाँच क्वेश्चन सही कर देंगे और आपको चार पाँच नंबर आपको प्लस में मिल जाएंगे। दोस्तों, ये जो आखिरी क्वेश्चन था, संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को अपनाया, कब अपनाया था? तो दोस्तों, मैंने जो क्वेश्चन कलेक्ट किए हैं ये 2013 से जो यूपी टेट की परीक्षाएं हुई हैं वहाँ से कलेक्ट किए हैं कि संविधान सभा, संविधान से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों, अगर आप देखें तो 2020 में ही जो यूपी टेट का पेपर हुआ था अठारह आठ जनवरी को, उसमें चार पांच क्वेश्चन पूछ लिए गए थे संविधान को। तो दोस्तों, अगर संविधान आपको पता नहीं है तो आप समझ लीजिए आप चार पाँच नंबर आप खो सकते हैं। तो इसीलिए इस चैनल के माध्यम से आपको संविधान के लिए अनुच्छेद और महत्वपूर्ण संविधान संशोधन और जो कई चीज़ें होती हैं जो आपके पेपर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, यूपी टेट हो या फिर सुपर टेट, वो सारी चीज़ें कराई जाएगी। तो दोस्तों, संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को अपनाया, कब अपनाया था? तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया था। दोस्तों, यही कुल क्वेश्चन है जो आपके यूपी टेट की परीक्षा में पूछे गए हैं। तो दोस्तों, यानी कि आप एक समझ लीजिए कि संविधान एक महत्वपूर्ण विषय है जिससे आपके यूपी टेट और सुपर टेट में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये कंफर्म मान लीजिए। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अभी और अगली वीडियो का इंतजार कीजिए, बहुत जल्दी आपके पास वीडियो आने वाली है। जय हिंद, जय भारत।